नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका technicalsarthi यूट्यूब चैनल में। आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि hdfc netbanking में beneficiary कैसे ऐड कर सकते हैं। दोस्तों, आपको पता होगा कि जब हम hdfc bank से दूसरे किसी बैंक में पैसे ट्रांसफ़र करते हैं तब हमें उस बैंक की डिटेल्स को hdfc netbanking में ऐड करना होता है। इस प्रोसेस को ही beneficiary ऐड करना कहते हैं। दोस्तों, beneficiary ऐड करने के लिए हमें दूसरे बैंक के अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड और beneficiary के नाम की आवश्यकता होती है। beneficiary ऐड करने के लिए हमें सबसे पहले गूगल क्रोम ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पर सबसे पहले hdfc netbanking login करने के लिए हमें सर्च बॉक्स में HDFC login लिख के हमें सर्च कर लेना है। इसके बाद हमें यहाँ पर net banking वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे यह लोड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर कुछ देर वेट करने के बाद आप देखेंगे कि हमारे सामने एक लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें कस्टमर आईडी या फिर यूज़र आईडी एंटर करना है। यहाँ पर यूज़र आईडी एंटर करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स में देख लेना है कि एक लॉक वाला सिंबल यहाँ पर होना चाहिए। इस लॉक वाले सिंबल का मतलब होता है कि आपका ये जो वेबसाइट है वो बिल्कुल सिक्योर है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना यूज़र आईडी लिख के कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें पासवर्ड एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई सिक्योर एक्सेस आईडी वाले ऑप्शन पर हमें टिक मार्क लगा देना है और उसके बाद हमें लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर पासवर्ड एंटर करने के बाद हमें लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर hdfc netbanking login करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक होम पेज दिखाई देगा। यहाँ पर हमें सबसे पहले fund transfer वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें लेफ्ट हैंड साइड में रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नीचे यहाँ पर आप देखेंगे add beneficiary, इस वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर हमें अदर बैंक beneficiary ऐड करना है। हमें यहाँ पर जो beneficiary ऐड करना है उसका जो अकाउंट है वो किसी दूसरे बैंक में है, hdfc bank में नहीं है, इसलिए हमें ट्रांसफ़र टू अदर बैंक वाला beneficiary वाले ऑप्शन को हमें सिलेक्ट करना है। यहाँ पर इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के लिए हमें गो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें सबसे पहले beneficiary अकाउंट नंबर लिख देना है। उसके बाद उस अकाउंट नंबर को यहाँ पर कंफर्म कर देना है। उसके बाद beneficiary का अकाउंट जो टाइप होगा, यानी कि उसका सेविंग है, करंट है, कैश क्रेडिट है, लोन अकाउंट है, वो यहाँ पर हमें सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद हमें उस बैंक का आईएफएससी कोड लिख देना है जिस भी beneficiary का हम यहाँ पर अकाउंट ऐड कर रहे हैं। दोस्तों, उसके बाद हमें beneficiary का नाम और उसका ईमेल एड्रेस यहाँ पर लिख देना है। दोस्तों, ये सारी डिटेल्स मैं आपको फिल करके दिखा देता हूँ।
यहाँ पर आईएफएससी कोड लिखने के लिए हमें क्लिक हेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद हमारे सामने इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें आईएफएससी कोड लिख देना है। आईएफएससी कोड लिखने के बाद हमें सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप देखेंगे कि हमारा यहाँ पर बैंक का सारा डिटेल्स आ जाएगा। हमें इसके बाद सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा जो आईएफएससी कोड है वो आ गया है। इसके बाद हमें beneficiary नाम और ईमेल एड्रेस भी लिख देना है। यहाँ पर ईमेल एड्रेस लिखना कंपलसरी नहीं है, इसलिए मैं ईमेल एड्रेस वाले ऑप्शन को छोड़ देता हूँ और उसके बाद ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आप लिमिट देख सकते हैं कि आप कितने रुपए किस ऑप्शन के थ्रू ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वाले पॉपअप विंडो को हम ओके वाले बटन पर क्लिक करके क्लोज कर देंगे। उसके बाद हमारे सामने डिटेल्स को कंफर्म करने का एक पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में हमें अपनी सारी डिटेल्स चेक कर लेनी है। सारी डिटेल्स चेक करने के बाद हमें कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें मोबाइल नंबर वाले चेकबॉक्स पर क्लिक कर देना है और कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिसे यहाँ पर हमें फिल कर देना है। यहाँ पर ओटीपी फिल करने के बाद हमें कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इस बटन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आप देखेंगे कि हमारा जो beneficiary है वो सक्सेसफुली अपडेट हो गया है, ऐड हो गया है। दोस्तों, आप भी कुछ इसी तरीके से अपना beneficiary ऐड कर सकते हैं और उसको रुपए ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों, hdfc net banking से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.